नियोजित शिक्षक बनाम बीपीएससी शिक्षक, कौन है सीनियर? बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है बिहार के सरकारी स्कूलों में। शिक्षा विभाग के आदेश ने विवाद खड़ा कर दिया है और शिक्षक संघ ने बड़ी मांग भी कर दी है इस बीच। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है, मैं हूं अनुराग। पिछले दिनों शिक्षा विभाग के द्वारा एक आदेश जारी किया गया जिसमें स्कूलों में कौन बनेगा प्रभारी प्रधानाध्यापक ये तय किया गया। शिक्षा विभाग की तरफ से ये आदेश जारी किया गया। शिक्षा विभाग के सचिव और माध्यमिक शिक्षा निदेशक बैद्यनाथ यादव ने ये आदेश जारी किया, जिसमें बताया गया कि अगर स्कूलों में तमाम कैटेगरी के शिक्षक मौजूद हैं तो उनके बीच कौन बनेगा स्कूल का प्रभारी प्रधानाध्यापक। और ये जो आदेश जारी किया गया हाई स्कूल और प्लस टू स्कूलों के संबंध में, यानी माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों के संबंध में ये आदेश जारी किया गया। तय कर दिया गया कि अगर स्कूल में तमाम कैटेगरी के शिक्षक हैं तो उनमें कौन वरीय बनेगा। बीपीएससी शिक्षक भी मौजूद हैं, नियोजित शिक्षक भी हैं, पूर्व के नियमित शिक्षक भी हैं और प्रमोटेड शिक्षक भी हैं। तमाम जो शिक्षकों के बीच में कौन सीनियर होगा ये बता दिया गया, यानी प्रभार किसे मिलेगा स्कूल का ये बता दिया गया। लेकिन इसके बाद विवाद खड़ा हो गया। तमाम कैटेगरी में तो विवाद नहीं है, लेकिन जो आखिरी कैटेगरी लिखी गई कि अगर स्कूल में बीपीएससी शिक्षक भी है और नियोजित शिक्षक भी, तो ऐसे में कौन बनेगा सीनियर, कौन होगा सीनियर और कौन बनेगा प्रभारी प्रधानाध्यापक, इस पर जो कैटेगराइज किया गया शिक्षा विभाग की तरफ से, उस पर विवाद खड़ा हो गया। यानी बीपीएससी शिक्षकों को तरजीह दे दी गई नियोजित शिक्षकों पर, तो हंगामा खड़ा हो गया। जी हाँ, बीपीएससी शिक्षक जो अभी हाल फिलहाल में ही बहाल हुए हैं, साल भर का वक्त भी नहीं बीता है, लेकिन उन्हें स्कूलों का प्रभार का जिम्मा दे दिया गया शिक्षा विभाग के आदेश के मुताबिक। जब अगर स्कूल में बीपीएससी शिक्षक होंगे और नियोजित शिक्षक होंगे तो बीपीएससी शिक्षकों को स्कूल का प्रभार दिया जाएगा। ऐसे में बहुत सारे सरकारी स्कूलों में अभी नियोजित शिक्षक प्रभार में है और जहां बीपीएससी शिक्षकों की तैनाती हो गई तो वहां अब नियोजित शिक्षकों को, बीपीएससी शिक्षकों को यह प्रभार देना होगा। ऐसे में विवाद तो खड़ा होना तय ही था, क्योंकि जिस तरह से बीपीएससी शिक्षक जो अभी नए नए बहाल हुए हैं, वही दूसरी तरफ नियोजित शिक्षक जो पुराने हो चुके हैं, 10 साल 15 साल तक पुराने हैं, तो ऐसी स्थिति में नियोजित शिक्षकों को इस आदेश का अच्छा नहीं लगा, ये आदेश अच्छा नहीं लगा, उन्हें पचा नहीं और विरोध शुरू हो गया। और एक लेटर जारी किया गया बिहार राज्य माध्यमिक शिक्षक संघ की तरफ से, जिसमें वजह भी बताई गई कि आखिर क्यों नियोजित शिक्षकों पर बीपीएससी शिक्षकों को सीनियर घोषित न किया जाए। सबसे बड़ी वजह बताई गई, आप देख सकते हैं जो लेटर जारी किया गया बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ की तरह, जिसके महासचिव हैं शत्रुघ्न प्रसाद सिंह, जो पूर्व सांसद रहे हैं, बड़े शिक्षक नेता हैं, उनकी तरफ से ये लेटर जारी किया गया और बताया गया कि जो शिक्षा विभाग ने आदेश दिया है वो बिल्कुल गलत है। और ऐसी स्थिति में जब जो बीपीएससी के जो शिक्षक हैं फिलहाल परीक्षमान अवधि में है, यानी अभी परिवीक्षा की अवधि है, ट्रेनिंग पीरियड है उनका दो सालों का, और इस पीरियड में उन्हें स्कूलों का प्रभार कैसे दे दिया जाएगा, ये तो नियमानुकूल नहीं है। इस पर सवाल खड़े कर दिए बिहार राज्य माध्यमिक शिक्षक संघ ने। तो लेटर भी जारी किया गया शिक्षक संघ की तरफ से, निदेशक माध्यमिक शिक्षा शिक्षा विभाग बिहार सरकार के नाम ये लेटर लिखा गया, जिसमें आपत्ति दर्ज की गई, कड़ी आपत्ति दर्ज की गई, जिसमें कहा गया कि जो लिखा है लेटर मैं आपको पढ़कर बता देता हूं। उसमें लिखा गया, आपने जब वर्ग एक से आठ तक के लिए पुराने वेतनमान वाले शिक्षक को ही वित्तीय प्रभार के साथ प्रभारी नियुक्त करने का निर्देश दिया है, तब कंडिका छह में बिहार लोक सेवा आयोग वाले शिक्षक पूर्व से नियुक्त नियोजित शिक्षक से वरीय मानकर प्रभारी संबंधी आदेश से विसंगति उत्पन्न कर दी है। आगे लिखा गया है, कृपया आदेश की कंडिका छह का अवलोकन किया जाए। जब पुराने वेतन में पूर्व से नियोजित शिक्षक कार्यरत हैं तो दो जो दो वर्ष तक परिवीक्षा अवधि तक के लिए पदस्थापित बिहार लोक सेवा आयोग के शिक्षक को प्रभारी प्रधानाध्यापक घोषित करना नियमानुकूल नहीं होगा। नए शिक्षक के पहले से ही जो नियोजित शिक्षक प्रभार में है उन्हें प्रभार से मुक्त करने का कोई औचित्य नहीं है। आगे लिखा गया, शायद शिक्षक दिवस की पूर्व संध्या पर ऐसे अपमानजनक आदेश को आप तत्कालिक प्रभाव से संशोधित कर शिक्षकों का सम्मान करेंगे। अतः आपसे अनुरोध है कि तुरंत पुराने शिक्षक को सेवा की निरंतरता देते हुए वरीयता प्रदान की जाए तथा उन्हें ही प्रभारी प्रधानाध्यापक घोषित किया जाए। तो ऐसी स्थिति में बिहार राज्य माध्यमिक शिक्षक संघ ने कड़ा पत्र लिख दिया है शिक्षा विभाग को और कहा है कि ये अपमानजनक आदेश है। आदेश को अपमानजनक बताया गया है <clears throat> बिहार राज्य माध्यमिक शिक्षक संघ की तरफ से, और साफ तौर पे कहा गया है कि इस आदेश को शिक्षा विभाग वापस ले, जो आदेश जारी किया गया उसमें संशोधन हो और जो शिक्षक वर्तमान में जो नियोजित शिक्षक स्कूलों में प्रभारी प्रधानाध्यापक के तौर पर कार्यरत हैं उन्हें पद से मुक्त नहीं किया जाए, प्रभार से मुक्त नहीं किया जाए। तो बवाल तो खड़ा हो गया है। जिस तरह से सवाल खड़ा हुआ लेटर जारी होने के बाद, उसके बाद शिक्षक संघ आगे आया और अब बवाल भी खड़ा हो गया। साफ साफ कह दिया गया है शिक्षा शिक्षक संघ की तरफ से कि ये जो आदेश है सही नहीं है और जो बीपीएससी के शिक्षक फिलहाल इस योग्य नहीं है, क्योंकि अभी वो जो ट्रेनिंग पीरियड में है, परीक्षमान अवधि में है और इस अवधि में उन्हें स्कूल का प्रभार देना कहीं से भी उचित नहीं होगा। और, और साथ ही साथ जो बिहार राज्य माध्यमिक शिक्षक संघ ने यह भी कह दिया कि उन शिक्षकों को जो सेवा निरंतरता का लाभ दिया जाए। दरअसल आपको बता दें कि बीपीएससी शिक्षक जो बने हैं, जो नियोजित शिक्षक बीपीएससी शिक्षक चयनित हुए हैं, उन्हें सेवा निरंतरता का तो लाभ दिया जा रहा है, लेकिन जो नियोजित शिक्षक से विशिष्ट शिक्षक बनने जा रहे हैं, यानी जिन्होंने परीक्षा पास कर ली है एक लाख सत्तासी हजार नियोजित शिक्षकों ने, जिन्हें विशिष्ट शिक्षक बनाया जाना है, राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाना है, उन्हें सेवा निरंतरता का लाभ नहीं दिया जा रहा है। तो ऐसे में सेवा निरंतरता की बात भी खड़ी कर दी है बिहार राज्य माध्यमिक शिक्षक संघ ने और सवाल खड़े कर दिए हैं शिक्षा विभाग के इस आदेश पर। तो अब आगे आगे देखिए होता है क्या, नियोजित शिक्षक बनाम बीपीएससी शिक्षक की लड़ाई में जीत किसकी होती है, ये देखना बड़ा ही दिलचस्प होगा। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।